कि जो इंडिया में अभी एक पोर्टल को लॉन्च किया जाने वाला है, इसका बेनिफिट क्या है और इसे किस प्रकार के लोगों को और किस प्रकार से इसे बेनिफिट मिलने वाला है। तो इसी के रिगार्डिंग हम बात करेंगे और इसका जो पोर्टल है या कब तक ये फाइनली बन करके तैयार हो जाएगा, जिसपे कि इसका जो भी सर्विस है वो हमें दिखाई देने लगेगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे लिखा हुआ है जल्द शुरू होगा common social registry portal. जी हाँ दोस्तों, इसका नाम है common social registry portal, जिसे कि हम लोग संकेत में CSRP बोलते हैं। तो यहाँ पे आपको हम दिखाना चाहते हैं जो लिखा हुआ है यहाँ पे कि राज्य की सभी योजनाओं से जुड़े लाभुकों के बारे में अब एक ही स्थान पर जानकारी मिल सकेगी। इसके लिए जल्द ही एक common social registry portal शुरू होने जा रहा है। तो मतलब कि ये जो पोर्टल है इसके तहत अब एक ही जगह पे जितना भी योजना है, तो जो लोग इसके लाभुक हैं जिससे कि इस बेनिफिट मिलता है, उनकी जानकारी एक ही जगह स्टोर रहेगी और वहीं से टोटल जानकारी वो लोग ले सकते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि वित्त विभाग इसकी तैयारी में वर्ष की शुरुआती तिमाही में इसके शुरू हो जाने की पूरी संभावना है। तो ये जहाँ तक उम्मीद है कि जो इसका जो नए वित्तीय वर्ष है उसमें एक क्लियर रूप से जो है कि एक कंप्लीट काम करने लगेगा। और यहाँ लिखा हुआ है जिसमें जिन जिन विभागों के योजनाओं में लाभार्थियों के बैंक खाते में सीधे पैसे ट्रांसफर किए जाते हैं, उन सभी का पूरा विवरण इसमें मौजूद रहेगा। मतलब कि जो भी पैसा है उन्हें जो गवर्नमेंट का जो भी जो होता है बेनिफिट, जैसे कि पीएम किसान हो गया, इंदिरा आवास हो गया, फिर उसके बाद जो वृद्धा पेंशन हो गया, इस प्रकार के कोई भी अगर जो भी पैसा उनके अकाउंट में आता है गवर्नमेंट की तरफ से, उनका सारा डाटा इस पोर्टल पर मौजूद रहेगा, जिससे कि हम लोग बस अपने आधार कार्ड से या फिर अपने अकाउंट नंबर से उसे हम चेक पाएंगे कि कौन सा पैसा कब का आया हुआ है और ये किस विभाग के तहत आया हुआ है। और देखिए आगे यहाँ पे दिखा देना चाहिए, जाना जा सकता है, इसका बैंक खाता से लेकर आधार नंबर तक सब इस पर मौजूद रहेगा। लेकिन इन संवेदनशील जानकारी को कोई आम व्यक्ति नहीं देख सकता। मतलब कि जैसे कि इसका हर लोग इसका उपयोग नहीं कर सकते हैं। जो बेनिफिट जिन्हें मिल रहा है बेनिफिशरी को, वही लोग अपने आधार नंबर से, अकाउंट नंबर से इसे देख सकते हैं। आम नागरिक के लिए ये नहीं है। और देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है एक ही स्थान पर जानकारी मिल सकेगी। तो इसे हम थोड़ा सा आपको हम दिखा देना चाहते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है इस समेकित पोर्टल के जरिए यह आसानी से पता चल सकेगा कि एक या इससे ज़्यादा योजनाओं से कितने लाभुक जुड़े हुए हैं। सभी योजनाओं से जुड़े लाभुकों का डाटा एक स्थान पर आने से इसमें डुप्लीकेसी नहीं हो सकेगी और फर्जीवाड़ा बंद हो जाएगा। मतलब कि ऐसा होता है कि जैसे अभी पीएम किसान की बात कर लेते हैं, तो इसमें क्या है कि जिनके नाम से अगर नहीं भी है अगर खेत या ज़मीन, उन्हें भी, भी इसका लाभ मिल रहा है। और इस प्रकार से जो लोग भी हैं कि उन्हें अगर एक ही आदमी है, एक ही पर्सन है और उन्हें दो तीन प्रकार से एक ही योजना का लाभ मिल रहा है, तो इस प्रकार का जो भी डाटा है वो डुप्लीकेसी फर्जीवाड़ा बंद हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है सिर्फ पात्रता रखने वाले लाभुकों को ही संबंधित योजनाओं का लाभ मिल सकेगा। संबंधित लाभुक या व्यक्ति भी उन्हें मिलने वाली राशि समेत तमाम बातों की जानकारी आसानी से प्राप्त कर सकें। मतलब कि कोई भी बात होगी, कोई भी जानकारी होगा तो उसी पोर्टल के माध्यम से आप लोग यहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ पे लिखा हुआ है, वित्त विभाग ने सभी विभागों से इससे संबंधित सभी लाभुकों का डाटा को मार्च के अंतिम तक मुहैया कराने का निर्देश दिया है। मतलब कि मार्च के लास्ट तक जो 2022 चल रहा है प्रेजेंट में, तो इसमें मार्च तक सारे डाटा को इस पोर्टल पर लेकर के ऐड कर दिया जाएगा, जिससे कि आप लोग इसका यूज कर सकते हैं। सभी लाभुकों की विस्तृत जानकारी इस वित्त विभाग को मुहैया करानी है ताकि अप्रैल के अंत तक इसे स्क्रूटनी करके पोर्टल पर अपलोड किया जा सके। मतलब कि इसका जो अपलोडिंग का काम है डाटा का, वो आपका अप्रैल से शुरू हो जाएगा। तो यही सब इस वीडियो में था कि हम लोग इसका यूज किस प्रकार से कर सकते हैं और इसका जो भी ये जो वेबसाइट बन रहा है इसका कार्य कब तक शुरू हो जाएगा। तो अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।